हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। तो इस नए वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि भिन्न का गुणा कैसे किया जाता है। ठीक है, बहुत से ऐसे छात्र हैं जिनको भिन्न का गुणा नहीं करने आता है और बहुत से छात्र कमेंट कर रहे थे कि सर जी भिन्न का गुणा हमें करने नहीं आता है, इस पर फिर से एक वीडियो बना दीजिए। ठीक है, तो आप लोग सिर्फ इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि भिन्न का गुणा का मतलब क्या होता है। तो देखिए, भिन्न का गुणा को हम और क्या बोल सकते हैं, तो इसको हम बाटा भिन्न का गुणा भी बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए भिन्न का मतलब क्या होता है। तो जो संख्या ऊपर नीचे दी रहती है उसे ही क्या कहते हैं, तो भिन्न कहते हैं। और भिन्नों में जब गुणा लग जाता है तो उसे भिन्न का हम गुणा बोलते हैं। ठीक है, तो आप लोग, मैं आशा करता हूं कि भिन्न का गुणा समझ चुके होंगे। तो चलिए हम पहला नंबर प्रश्न को हल करते हैं। तो देखिए ऊपर वाली संख्या क्या कहलाती है, तो ऊपर वाली संख्या अंश होती है। तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं, ऊपर वाली संख्या जो होती है ये अंश होती है और नीचे वाली संख्या क्या होती है, तो ये हर होती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम अंश वाला संख्या में सबसे पहले गुणा करेंगे। तो एक में एक से गुणा कीजिएगा तो एक कम एक होगा और एक में एक से गुणा कीजिएगा तो एक होगा। तो आपको यहाँ पर एक लिख देना है और बटे लगा देना है। ठीक है, अब आपको जो हर में जो संख्या दी है उसको भी क्या करना है, तो आपस में गुणा कर लेना है। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले दो में चार से गुणा करते हैं तो दो चौके आठ हो जाएगा और आठ में दस से गुणा करने पर कितना होगा, तो अस्सी होगा। तो अस्सी आपको यहाँ पर लिख देना है। तो इसका राइट आंसर वन बटा में अस्सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए ऐसा ही प्रश्न एक और हम हल करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर दूसरा जो प्रश्न है इसको हम हल करते हैं। तो देखिए इस प्रश्न में दे रखा है कि आठ बटे में तीन गुणे दो बटे में दस गुणे वन बटा में दो है। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न को आप कैसे हल कीजिएगा, तो सबसे पहले आपको देखना है कि जो संख्या ऊपर नीचे कटने वाली है उसको सबसे पहले कटाना है और जो संख्या तिरछा तिरछी कटेगी तो फिर उसको कटाना है। तो चलिए हम देख लेते हैं कौन कौन सी संख्या कट रही है। तो सबसे पहले हम बाटा वाला देखें कि जो संख्या ऊपर नीचे है वो कट रही है कि नहीं कट रही है। तो देखिए यहाँ पर आठ है, यहाँ पर तीन है, तो आठ तीन से कटेगा नहीं कटेगा। अब देखिए यहाँ पर दो है, यहाँ पर दस है, तो दस दो से कट जाएगा। कितना बार में कटेगा, तो यहाँ पर दो पाँचे दस हो जाएगा, तो वन बटे में पाँच हो जाएगा। ठीक है, मतलब यहाँ पर पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पर वन है, यहाँ पर दो है, तो ये संख्या नहीं कटेगी। अब देखिए क्या करना है, इन सभी संख्याओं को लिख लेना है। आठ बटे में तीन गुणे वन बटे में पाँच गुणे वन बटा में क्या है, तो दो है, तो इसको लिख लेना है। ठीक है, अब देखिए आपको ध्यान देना है कि जो संख्या तिरछा तिरछी कटेगी तो उसको भी सबसे पहले कटा लेना है। तो देखिए यहाँ पर आठ है, यहाँ पर दो है, तो आठ में दो से भाग देने पर ये आठ दो से कट जाएगा, आसानी तरीका से कट जाएगा। कितना बार में कटेगा, तो हम आठ में दो से भाग देंगे तो ये दो से चार बार में कटेगा, ठीक है। तो चार आपको लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर चार आया, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाली संख्या जितनी भी है उसको आपस में हम गुणा कर लेंगे। तो चार में वन से गुणा करेंगे तो चार एकम चार होगा, और चार में वन से गुणा करेंगे तो चार एकम चार ही होगा, तो चार आपको लिख लेना है। अब देखिए बाटा का चिन्ह लगा देना है। अब आपको जो नीचे वाली संख्या है उसको भी आपस में गुणा कर लेना है। तो तीन में पाँच से गुणा करने पर कितना होगा, तो तीन पाँचे पंद्रह होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर चार बटे में पंद्रह इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों और हम एक प्रश्न को हल करते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो तीसरा नंबर प्रश्न है इसमें दिया है कि अस्सी बटे में तीस गुणे दस बटे में पचास गुणे बीस बटे में सत्तर, ठीक है। तो ये प्रश्न तीसरा नंबर प्रश्न पहला और दूसरा प्रश्न से ये प्रश्न भिन्न है, तो इस प्रश्न को आप लोग ध्यानपूर्वक देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले जो संख्या ऊपर नीचे कटेगी उसको सबसे पहले कटा लेंगे। अब उसको कटाने के बाद हम सबसे पहले आपको बतलाएंगे कि इसके बाद क्या करना है। तो चलिए जो संख्या ऊपर नीचे कटेगी उसको सबसे पहले हम कटा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी जीरो है और नीचे वाली संख्या में भी जीरो है, तो जीरो से जीरो हम काट देंगे। यहाँ पर भी जीरो है, यहाँ पर भी जीरो है, तो जीरो जीरो से कट जाएगा। यहाँ पर भी जीरो है, यहाँ पर भी जीरो है, तो जीरो जीरो से हम काट देंगे, ठीक है। इतना आपको करना है। अब देखिए यहाँ पर लिख लेना है आठ बटे में तीन गुणे वन बटे में पाँच गुणे यहाँ पर क्या है तो दो है और बटे में क्या है तो बटे में सात है, तो दो बटे में सात हम लिख लेंगे। अब देखिए क्या करना है आपको, तो आपको यह ध्यान देना है कि जो संख्या अब तिरछा तिरछी कटेगी उसको भी सबसे पहले हम कटा लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आठ है, यहाँ पर तीन है, तो कोई भी संख्या इसमें नहीं दिख रही कि कोई भी संख्या तिरछा तिरछी कट सके। जब कोई भी संख्या नहीं कटेगी तो आपको क्या करना है, ऊपर वाली संख्या से गुणा कर देना है और नीचे वाली संख्या में भी गुणा कर देना है। तो चलिए हम सबसे पहले ऊपर वाली संख्या में गुणा कर लेते हैं। तो आठ में वन से गुणा करने पर आठ एकम आठ होगा और आठ में दो से गुणा करने पर आठ दूना का क्या हो जाएगा तो सोलह हो जाएगा। तो सोलह आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बटे का चिन्ह लगा देना है। अब हम क्या करेंगे, नीचे वाली संख्या जितनी भी है उसको भी आपस में हम गुणा कर देंगे। तो तीन में पाँच से गुणा करने पर तीन पाँचे पंद्रह हो जाएगा और पंद्रह में सात से गुणा करने पर पंद्रह साते पिचहत्तर हो जाएगा, मतलब एक सौ पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक सौ पाँच लिख देना है।
अब देखिए इसका राइट आंसर सोलह बटे में एक सौ पाँच इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो इस तरह आप आसान तरीके से भिन्न का गुणा कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।